नमस्कार दोस्तों, मैं मनसाराम वर्मा अपने चैनल SM STUDY GURU पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी को पता है कि UPSSSC Lower PCS 2019 के practice set लगातार चैनल पर करवाए जा रहे हैं। उसी क्रम में ये सातवां जीएस का, जिसमें 50 प्रश्न होंगे और 50 प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट एक्सपेक्टेड भी हैं। आपको इनको आंसर करना है और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर ज़रूर बताएं। साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन पर विशेष ध्यान रखें, क्योंकि ये 50 क्वेश्चंस नहीं हैं, ये कम से कम 300 क्वेश्चन है, 300 क्वेश्चन यहाँ से भी क्वेश्चन बनेंगे। एक्सप्लेनेशन पर विशेष ध्यान रखें। स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। यदि आपकी कोई क्वेरी है, सजेशन है, PDF स्टडी मटेरियल चाहिए तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस मेल आईडी पे smstudyguru@gmail.com पर सर्च कर सकते हैं। फेसबुक पर SM STUDY GURU और टेलीग्राम पर PDF पाने के लिए ज्वाइन कर लें SM STUDY GURU। तो इस सब, इन सब का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाइए और इसका फ़ायदा उठाइए। और साथ ही साथ playlist का भी जो है लिंक मिल जाएगा। आप अगर वीडियो नहीं देखे हैं, इससे पहले वाले practice set को नहीं देखे हैं तो जा कर के वहाँ से देख सकते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन के सामने है, आप इसका आंसर करिए। मई 2019 में संपन्न भारतीय महिला टी ट्वेंटी चैलेंज 2019 क्रिकेट टूर्नामेंट में किसे प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया? तो सभी लोग आंसर करेंगे। साथ ही साथ मैं बता दे रहा हूं कि आप जो है आंसर जरूर करिए। आंसर अगर करते हैं, अगर क्वेश्चन का आंसर आपका गलत भी हो जाता है तो सही आंसर जो भी होगा आप कभी भी उसको भूल नहीं पाएंगे। तो इस प्रकार आप आंसर जरूर करिए, गलत करें या सही करें। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जे जेमिमा रॉड्रिग्स। इनको जो है प्लेयर ऑफ द सीरीज दिया गया महिला टी ट्वेंटी दो हज़ार उन्नीस क्रिकेट टूर्नामेंट में। तो इस प्रकार ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्जामिनेशन के प्रोस्पेक्टिव से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2019 में एसएल वर्ल्ड ने कहाँ इंटरेक्टिव वर्ल्ड पार्क का शुभारंभ किया? तो एस एस वर्ल्ड ने कहाँ इंटरेक्टिव वर्ल्ड पार्क का शुभारंभ किया, सभी को बताना है। इस सीरीज में करवाए जा रहे सभी प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तो सभी लोग ध्यान से आंसर करिए। ये समझ लीजिए क्या आप एक्चुअल एग्जाम में ही हैं। तो 27 नंबर का आंसर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए होगा गोराई महाराष्ट्र। गोराई महाराष्ट्र में इंटरेक्टिव वर्ल्ड पार्क का शुभारंभ किया गया अप्रैल 2019 में। जिस क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन की नीड होगी हम उतना ही जानकारी देंगे, क्योंकि समय बहुत कम है और आपको बहुत कुछ पढ़ना है। जितना भी आप लोगों ने अब तक पढ़ा है प्लीज़ उसका रिवीजन जरूर करें, नया पढ़ने की कोशिश मत करें और साथ ही साथ practice set जरूर सॉल्व करें।
तो इस प्रश्न में एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जो थीम थी, पहला वर्षा जो हुआ इसका थीम थी वन थीम वाला पार्क है, जिसमें 60 से अधिक प्रजातियों के 500 से अधिक विदेशी पक्षी रहते हैं। तो ये इसके लिए इम्पोर्टेंट है और ये 1.4 एकड़ में जो है बनाया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, अप्रैल 2019 में गूगल की मूल कंपनी अल्फ़ाबेट ने विश्व की पहली व्यावसायिक ड्रोन डिलीवरी की शुरुआत कहाँ की? आपको स्पीड कम ज़्यादा लग रही है तो आप वीडियो को पॉज करिए, आंसर करिए। अगर आप लाइव के बाद देख रहे हैं तो आप स्पीडोमीटर यूट्यूब की तरफ से मिल जा रहा है, तो आप जा कर के स्पीडोमीटर से स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं। 28 का सही आंसर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, कैनबरा। अप्रैल 2019 में गूगल की मूल कंपनी अल्फ़ाबेट ने ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा शहर में विश्व की पहली व्यावसायिक ड्रोन डिलीवरी की शुरुआत की। तो इस प्रकार कैनबरा इसका सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्ष 2018 के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो 29 का आंसर सभी लोग करें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम में ये देखने को जरूर मिलेगा। तो 29 का सभी लोग सही आंसर कर चुके होंगे। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, यस मीराबाई चानू और विराट कोहली। यस मीराबाई चानू भारोत्तोलन से हैं और विराट कोहली क्रिकेट से हैं। तो इस प्रकार 2018 का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इन दोनों लोगों को दिया जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अट्ठाईसवां सरस्वती सम्मान 2018 किसे प्रदान किया जाएगा? तो किसे प्रदान किया गया है, सभी लोग आंसर करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यूपी ट्रिपल एस सी के लिहाज से। तो 30 नंबर का सही आंसर क्या होगा? Doctor K Siva Reddy. Doctor K Siva Reddy को अट्ठाईसवां सरस्वती सम्मान 2018 दिया गया है। इनकी जो रचना है उसका नाम है पक्काकी ओतिगिलितो। पक्काकी ओतिगिलितो के लिए डॉक्टर के शिवा रेड्डी को अट्ठाईसवां सरस्वती सम्मान, तेलुगु कवि हैं, ये भी ध्यान रखना है, तो दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय का पहला अस्थायी मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया? तो 31 नंबर का सही आंसर सभी लोग करेंगे। इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, न्यायमूर्ति विक्रमनाथ। न्यायमूर्ति विक्रमनाथ को आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय का पहला अस्थायी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। आप लोग कमेंट करके बताइए कि भारत में अभी इस समय कितने उच्च न्यायालय हैं, कितने उच्च न्यायालय हैं, तो सभी लोग कमेंट करके जरूर बताएँ। नेक्स्ट प्रश्न है, चौदहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा, सभी लोग कमेंट कर जरूर बताएं करके। तो इस प्रश्न का सही आंसर है ओसाका। ओसाका कहाँ पे है? जापान में।
ये 28 से 29 जून, 28 से 29 जून के मध्य जो है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ, ये चौदहवां था, तो इसका क्रम भी ध्यान रखना है। और जापान के ओसाका में इसका आयोजन किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, वन फैमिली वन जॉब योजना किस राज्य में शुरू की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोग आंसर करेंगे। और जिन साथियों ने अभी तक एक से सात तक के जितने भी practice set करवाए गए हैं, सभी सब्जेक्ट के अलग-अलग करवाए जाने हैं, तो प्लीज़ जा करके एक बार ज़रूर देखिए। मैं वादा करता हूं कि ज़रूर इससे फ़ायदा आपको मिलेगा। तो वन फैमिली वन जॉब योजना किस राज्य ने शुरू की? तो सिक्किम, सिक्किम इसका सही आंसर होगा, सिक्किम इसका सही आंसर है, तो सिक्किम ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, नाटो का तीसवां सदस्य देश कौन है? नाटो का जो तीसवां सदस्य देश बना है इसका नाम बताना है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा उत्तरी मैसेडोनिया, उत्तरी मैसेडोनिया इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? सभी लोग आंसर करके बताएंगे। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन ए 22 अप्रैल। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, तो ध्यान रखना है इसको। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में हिमालय की चोटियों का पूर्व से पश्चिम दिशा में सही क्रम दिया गया है? कई क्वेश्चंस यहाँ से हो सकते हैं। यदि हम हिमालय की चोटियों को जो है पूर्व से पश्चिम के क्रम में अगर लगाते हैं तो कुछ इस प्रकार बनेगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा, नामचा बरवा, कंचनजंगा और माउंट एवरेस्ट। तो हम बता देते हैं नामचा बरवा है अरुणाचल प्रदेश में तिब्बत सीमा पर, अरुणाचल प्रदेश में तिब्बत सीमा पर है नामचा बरवा। नेक्स्ट कंचनजंगा, कंचनजंगा है सिक्किम में और माउंट एवरेस्ट नेपाल में है। तो इस प्रकार जो है आप लोगों का ये क्वेश्चन क्लियर हो गया। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमेलित नहीं है? तो नहीं बताना है, तो ध्यान रखना है इसको। यहाँ पे कुछ राज्य दिए गए हैं और उनके राजधानी है, सभी लोगों को पता होगा ये प्रश्न। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, मणिपुर, मणिपुर की राजधानी इम्फाल होती है। क्या होती है? इम्फाल, ना कि आइजोल। तो इस प्रकार मेघालय शिलांग हो गया, सही है। असम दिसपुर, अरुणाचल प्रदेश ईटानगर और मणिपुर इम्फाल। नेक्स्ट प्रश्न है, युग्मों पर विचार करना है। यहाँ पे राज्य और जनजातियां दी गई हैं, राज्य हैं और जनजातियां हैं, तो इनको मैच करना है। सभी लोग आंसर करके बताएं। गुजरात लिखा है भील, मेघालय खासी, सिक्किम लिंबू और उत्तराखंड जौनसारी। 38 नंबर का सही आंसर होगा option number D. Option number D क्या कह रहा है कि 1 2 3 4, यानी कि सब कुछ सही लिखा हुआ है। गुजरात की जनजाति का नाम है भील, मेघालय की जनजाति का नाम है खासी, सिक्किम की जनजाति का नाम है लिम्बू और उत्तराखंड जौनसारी जनजाति यहाँ पे रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गलत जोड़े का चयन करना है, गलत जोड़े का चयन करना है, तो सभी लोग इसका आंसर करना। थर्टी नाइन नंबर का सभी लोग सही आंसर करें, पूरे पचास प्रश्न इसमें हल करवाए जा रहे हैं। सी ऑप्शन सही होगा, प्रेरीज, प्रेरीज पर्वत, प्रेरीज पर्वत जो है जर्मनी में नहीं है, कहाँ पे है? फ्रांस की सीमा पर है। स्पेन और फ्रांस, स्पेन और फ्रांस, स्पेन और फ्रांस की सीमा पर है क्या? प्रेरीज, प्रेनीज पर्वत। और यहाँ पे ड्रैकन्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में है, एपिनाइन इटली में है, माउंट कुक न्यूजीलैंड में है। तो इस प्रकार आपका ये प्रश्न क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, जावा सागर एवं हिंद महासागर को जोड़ने वाली जलसंधि है। साथियों मैं बता देता हूं कि अगर आप जीएस के प्रश्न, जीएस के प्रश्न जो 50 प्रश्न हैं आप 15 मिनट में कर लेते हैं, 15 मिनट में कर लेते हैं तो आपको यहाँ से बहुत ही टाइम मिलने वाला है, जो कि आप रीजनिंग और मैथ, रीजनिंग और मैथ कितना भी कैलकुलेटिव आए वहाँ पर आप अच्छा कर सकते हैं। तो इस प्रकार जीएस को जो भी आप अब तक आप लोगों ने पढ़ा है तो उसको रिवाइज जरूर करें। अगर आपने इस सीरीज को फॉलो किया है तो आपके जितने भी चैप्टर्स हैं सभी एक बार रिवाइज जरूर हो जाएंगे। तो जावा सागर एवं हिंद महासागर को जोड़ने वाली जलसंधि बताना है, तो इस प्रश्न का सही आंसर सभी लोग करें। ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, सुंडा जल संधि। सुंडा जल संधि कहाँ पे है? तो जावा सागर एवं हिंद महासागर को जोड़ने का काम करती है। ये है इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया में है, इसको भी ध्यान रखना है, इंडोनेशिया में स्थित है। और जावा सागर, जावा सागर हिंद महासागर को जोड़ता है, जावा सागर को हिंद महासागर से सुंडा जलसंधि जोड़ती है, जो कि इंडोनेशिया में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व का सबसे बड़ा काफी उत्पादक है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग आंसर करेंगे। आंसर जरूर करें, गलत करें या फिर सही करें, मैं एक बार हर बार यही कहता हूं कि आप लोग जो है आंसर जरूर किया करिए। ए बी सी जो भी हो आप क्वेश्चन नंबर लिखिए और आंसर कर दीजिए। तो 41 का सही आंसर होगा ऑप्शन ए ब्राज़ील, इसका सही आंसर है। विश्व का सबसे बड़ा काफ़ी उत्पादक ब्राज़ील देश है, ब्राज़ील देश है। अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो वियतनाम, वियतनाम एवं Colombia second and third number पे हैं, तो इसको भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रसिद्ध भारतीय मूल के लेखक अरविंद अडीगा द्वारा कौन सी पुस्तक लिखी गई है? तो आपको वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो आप इसको लाइक किया करिए और शेयर ज़रूर कर दिया करिए। यदि आपके कोई कमेंट्स हैं, कोई सजेशंस हैं तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। 42 का सही आंसर करना है कि कौन सी पुस्तक अरविंद अडीगा द्वारा लिखी गई है। तो 42 का सही आंसर ऑप्शन डी होगा, the white tiger. The white tiger किसकी पुस्तक है? अरविंद अडीगा जी की पुस्तक है व्हाइट टाइगर। कई बार एग्जाम में आ चुका है प्रश्न।
नेक्स्ट प्रश्न है, और इस पुस्तक के लिए इनको मैन बुकर पुरस्कार भी दिया गया, मैन बुकर पुरस्कार दिया गया, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है पुस्तक। When the river sleeps, when the river sleeps उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया है? 43 का सही आंसर सभी लोग करें तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, स्टेरीन कीर। स्टेरीन कीर ने व्हेन द रिवर स्लीप्स उपन्यास का जो है रचना किया है। नेक्स्ट प्रश्न है 44, किसी निश्चित समयावधि में किसी देश में उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के कुल मूल्य को क्या कहते हैं? तो 44 का सही आंसर करें सभी लोग। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, मैं हर बार यही बोल रहा हूं, तो आप इनको इग्नोर मत करिए। राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय आय इसका सही आंसर होगा। किसी निश्चित समयावधि में किसी देश में अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के कुल मूल्य को क्या कहते हैं? राष्ट्रीय आय कहते हैं। जब जीएनपी, जीएनपी में मूल्य ह्रास यानी कि डिप्रिसिएशन, जीएनपी में मूल्य ह्रास यानी कि डिप्रिसिएशन को घटा दिया जाता है तो क्या आता है? एनएनआई, निवल राष्ट्रीय आय, निवल राष्ट्रीय आय प्राप्त होती है, तो ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, स्मार्ट मनी शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता है? स्मार्ट मनी, तो इसका सभी लोग आंसर करें। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, क्रेडिट कार्ड। स्मार्ट मनी शब्द का प्रयोग क्रेडिट कार्ड के लिए किया जाता है, क्रेडिट कार्ड के लिए ध्यान रखना है। किसी देश के लिए अनुकूल व्यापार शेष का आशय है, 46 का सही आंसर सभी लोग करें। तो किसी देश के लिए अनुकूल व्यापार शेष का आशय आयात की अपेक्षा निर्यात से अधिक होना चाहिए, आयात से ज़्यादा, आयात की अपेक्षा निर्यात से अधिक होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही बन रहा है, ऑप्शन नंबर ए। हालांकि यहाँ पे हमने दो ऑप्शन नहीं दिखाए तो इनको भी देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न है 47 नंबर, किसी देश का आर्थिक विकास निर्भर करता है, किसी देश का आर्थिक विकास किस पर निर्भर करता है? तो लिखे गए जितने भी ऑप्शन हैं यहाँ पे सही लिखे हुए हैं, प्राकृतिक संसाधनों, पूंजी निर्माण, बाजार का आकार, इन सब पर डिपेंड करता है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही बनता है। नेक्स्ट प्रश्न है, श्रीमती एन राजम का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो वाद्य यंत्र से यूपी ट्रिपल सी एक क्वेश्चन जरूर पूछता है, जैसा कि उसके सिलेबस में लिखा हुआ है। तो 48 नंबर का सही आंसर होगा option D violin. Violin, violin इसका सही आंसर होगा। श्रीमती एन राजम एक प्रसिद्ध वायलिन वादक हैं जो हिंदुस्तान शास्त्रीय संगीत परंपरा से संबंधित हैं। इन्हें 2004 में, 2004 में कला के क्षेत्र में पद्म भूषण सम्मान भी मिल चुका है, तो ये भी ध्यान रखना है, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद बिस्मिल्लाह खान किस संगीत वाद्य यंत्र से संबंधित हैं? 49 का सही आंसर सभी लोग करें, कमेंट करके जरूर बताएं। कई बार ये एग्जाम में आ चुका है।
किसी ना किसी शिफ्ट में आपको देखने को जरूर ये प्रश्न मिलेगा। 49 का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी सहनाई। सहनाई प्रसिद्ध संगीतकार उस्ताद बिस्मिल्लाह खान संगीत वादक हैं, संगीत से संबंधित हैं। इनको वर्ष 1961 में पद्मश्री, 1968 में पद्म पद्म भूषण और 1980 में पद्म विभूषण, वर्ष 2001 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। तो भारत रत्न भी मिल चुका है इनको, ये इसीलिए इंपॉर्टेंट है। 2001 में मिला था भारत रत्न। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य उत्तर प्रदेश से संबंधित नहीं है? सभी जगह से यहाँ प्रश्न समाहित किए गए हैं, यूपी स्पेशल हो, हिस्ट्री ज्योग्राफी हो, कहीं से कुछ भी नहीं छोड़ा गया है। तो इन 50 प्रश्नों को करने के बाद आप कॉन्फिडेंट महसूस कर रहे होंगे। तो इसका सही आंसर सभी लोग बताएं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, कठपुतली नाच। कठपुतली नाच ये कहाँ का है? तो ये राजस्थान में है। राजस्थान इसका सही आंसर होता। कठपुतली राजस्थान का डांस है। चरकुला, मयूर नृत्य, रासलीला ये उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह कहाँ से लिया गया है? कई बार प्रश्न आ चुका है एग्जाम में, और मैं बता देता हूं कि आप एक्यूरेसी पर विशेष ध्यान रखिए एग्जामिनेशन में, क्योंकि एक्यूरेसी अगर आप मेंटेन नहीं रखते हैं तो एक एक प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा आपके लिहाज से, क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा है। तो फिफ्टी वन का सही आंसर होगा सी ऑप्शन, सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ से। सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है राष्ट्रीय चिन्ह। राष्ट्रीय चिन्ह है क्या? तो इसके बारे में बताते हैं। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह आपस में पीठ सटाकर बैठे हुए सिंह आपने देखा होगा, तो अशोक के सारनाथ के सिंह स्तंभ से लिया गया है। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, इसको भी ध्यान रखना है, बाघ। और राष्ट्रीय पक्षी मोर, राष्ट्रीय पुष्प बात की जाए तो कमल, और राष्ट्रगान जनगण मन, जनगण मन। तो आप लोगों राष्ट्रीय पशु, राष्ट्रीय पक्षी और राष्ट्रीय पुष्प के वैज्ञानिक नाम कमेंट में लिखकर बताएं। नेक्स्ट प्रश्न है, वाहिनी दरबार, वाहिनी दरबार समाचार पत्र महिलाओं द्वारा और महिलाओं के लिए प्रकाशित होता है, यह किस राज्य से संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 52 का सही आंसर सभी लोग करें। और आप लोगों को पता है, यदि आप कमेंट करते हैं तो हमारा रिप्लाई ज़रूर आता है, हमारा रिप्लाई ज़रूर आता है, हम एक एक कमेंट को पढ़ते हैं, तो आप कमेंट ज़रूर किया करिए। 52 का ऑप्शन डी सही होगा, ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में वाहिनी दरबार समाचार पत्र जो कि महिलाओं द्वारा महिलाओं के लिए प्रकाशित किया जाता है, तो कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक संघीय बजट की तैयारी और उसे संसद में पेश करने के लिए उत्तरदायी है? तो इसका सही आंसर क्या होगा सभी लोग बताएं।
आप वीडियो को पॉज करके आंसर कर लिया करिए, फिर आंसर सही मैच कर सकते हैं यदि आपको जल्दबाजी लग रही है तो। 53 का ऑप्शन बी सही होगा। आर्थिक कार्य विभाग, आर्थिक कार्य विभाग केंद्रीय वित्त मंत्रालय का आर्थिक जो कार्य विभाग है वही संघीय बजट की तैयारी और उसे संसद में पेश करने के लिए उत्तरदायी होता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, जब बजट की मांग में से एक सौ रुपये कम कर दिए जाएं तब वह कहा जाता है। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? सही आंसर ऑप्शन सी होगा, सांकेतिक प्रस्ताव कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सांकेतिक प्रस्ताव। जब बजट की मांग में से एक सौ रुपये कम कर दिए जाते हैं तो उसको कहा जाता है सांकेतिक प्रस्ताव। नेक्स्ट प्रश्न है, खाद मिलावट निवारण अधिनियम सर्वप्रथम लागू किया गया था। और नेक्स्ट प्रश्न है, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के अधीन सभी दंडनीय अपराध हैं। दोनों प्रश्नों का सही आंसर कमेंट करें जल्दी से। पचपन नंबर का सही आंसर क्या होगा? पचपन नंबर का सही आंसर ऑप्शन बी होगा, उन्नीस सौ चौवन। खाद मिलावट निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौवन में लागू हुआ था। छप्पन का आंसर क्या होगा? छप्पन का सी होगा, यानी कि संज्ञेय एवं संक्षेपता विचारणीय होगा। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955, 1955 की धारा, धारा पंद्रह, कौन सी धारा? पंद्रह के अनुसार सभी अपराध संज्ञेय तथा संक्षेपता विचारणीय प्रकृति के होते हैं। अगर हम इस अधिनियम की बात करें तो इस अधिनियम के तहत अपराध का विचारण प्रथम श्रेणी किसको जाती है? न्यायिक मजिस्ट्रेट तथा महानगरों के मामले कहाँ जाते हैं? मेट्रोपॉलियन पॉलिटन मजिस्ट्रेट के पास, इनके द्वारा जो है किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? अच्छा प्रश्न है, सभी लोग आंसर करें। नेक्स्ट है, अनुच्छेद तेरह में वर्णित न्यायिक पुनरावलोकन का प्रावधान किस देश के संविधान से प्रेरित है? दोनों प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, पॉलिटी के क्वेश्चन हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। दोनों प्रश्नों के आंसर आप कमेंट करके जरी जल्दी से बताएं। तो 57 नंबर का ऑप्शन डी सही होगा। ऑप्शन डी जिन्होंने सही किया है वो, वो बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति इसका सही आंसर है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। जब मुख्य न्यायाधीश का पद रिक्त हो अथवा वह अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने में असमर्थ हो तब क्या होगा? तब कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है, लेकिन करेगा राष्ट्रपति ही। नेक्स्ट है, अनुच्छेद तेरह के में वर्णित न्यायिक पुनरावलोकन का प्रावधान किस देश से प्रेरित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी यूएसए। यूएसए इसका सही आंसर है। अनुच्छेद तेरह में जो वर्णित न्यायिक पुनरावलोकन की बात कही गई है वो कहाँ से ली गई है? तो यूएसए से, यूएसए के संविधान से ली गई है। नेक्स्ट प्रश्न है, बौद्ध धर्म से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो ये चार ऑप्शन है, आप इनको पढ़ के बताइए कौन सा नहीं है, सत्य नहीं है। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा डी ऑप्शन, बोधिसत्व बौद्ध मत के हीनयान संप्रदाय की केंद्रित संकल्पना है। तो ये गलत लिखा हुआ है, बिल्कुल गलत लिखा हुआ है। शून्यता के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन करने वाला बौद्ध दार्शनिक कौन था? नागार्जुन। त्रिपिटक ग्रंथ जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है, कई बार पूछा जा चुका है। और त्रिपिटक में जो पिटक है शब्द है, इसका अर्थ होता है टोकरी। अभिधम्म पिटक में बौद्ध धर्म के दार्शनिक सिद्धांतों का संग्रह है। तो ये तीन बिल्कुल सही लिखे हुए हैं, चौथा गलत है। नेक्स्ट है, इसमें सुमेलित करना है, तो आप इसको करके बताइए। यहाँ पे राज राजा दिए गए हैं और यहाँ पे राज्य हैं। यदि आप 10 practice set सॉल्व करते हैं जीएस के, तो सब में 50 प्रश्न करवाए गए हैं। तो 50 इंटू अगर हम 10 की बात करें तो कितने हुए? 500। 500 प्रश्न तो सीधे सीधे आपके प्रिपेयर हो रहे हैं और साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन से कम से कम 1000 से 1200 क्वेश्चन बन रहे हैं, तो कम से कम 1700 क्वेश्चन आपके तैयार हो रहे हैं। 1700 क्वेश्चन आप यहाँ से लेकर जाएंगे, जो कि आपके एग्जामिनेशन से के लिए बहुत इंपॉर्टेंट और मोस्ट एक्सपेक्टेड भी हैं। तो इसको सेशन को शेयर कर दीजिए और आंसर करते रहिए। आंसर होगा 60 नंबर का ए ऑप्शन, एक में सही है, बी भी सही है और सी और डी भी सही है। यानी कि प्रद्योत की राजधानी जो राज्य था मगध, उदयन का था वत्स, प्रसेनजीत अवंती, अजातशत्रु संबंधित है कौशल से। तो इस प्रकार यह सही लिखा हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न है, वह कला शैली जो भारतीय और यूनानी आकृति का सम्मिश्रण है। 61 का सही आंसर सभी लोग करें तो इसका ऑप्शन ए सही होगा, गांधार। गांधार की जो शैली है वो भारतीय और यूनानी आकृतियों का सम्मिश्रण है। जो गांधार शैली थी उसके संरक्षक की बात की जाए तो संरक्षक शक एवं कुषाण थे। कौन थे? शक और कुषाण। तो इसको भी ध्यान रखना है, शक और कुषाण थे। साथ ही साथ इस कला का विषय मात्र बौद्ध होने के कारण इसे यूनानी बौद्ध और इंडो ग्रीक या फिर हम इसको कह सकते हैं ग्रीको रोमन भी कहा जाता है। तो ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, चिश्तिया शाखा व सूफी संत जो महबूब इलाही के नाम से जाना जाता था, तो उस चिश्ती सूफी संत का नाम बताना है जो महबूब इलाही के नाम से जाना जाता था। सभी लोग आंसर करें। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, जिन्होंने बी किया है बिल्कुल सही किया। शेख निज़ामुद्दीन औलिया, शेख निज़ामुद्दीन औलिया चिश्तिया शाखा के प्रसिद्ध सूफी संत थे। वह बाबा फरीद के शिष्य थे। किसके शिष्य थे? तो बाबा फरीद के शिष्य थे और निज़ामुद्दीन औलिया को ही महबूब इलाही के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट प्रश्न है, अब्दुल कादिर बदाऊनी ने भारत महाभारत को फारसी में अनुवाद किया था। ये भी इम्पोर्टेंट है, कभी पूछ लिया जाता है कि महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया, तो अब्दुल कादिर बदाऊनी सही आंसर होगा। महाभारत के फारसी अनुवाद का शीर्षक क्या था, तो ये इम्पोर्टेंट प्रश्न है, तो आप लोग सभी लोग आंसर करके बताएँ सही से। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, रजमनामा। रजमनामा महाभारत का जो शीर्षक था फारसी भाषा में वो था रजमनामा। रजमनामा जिन्होंने किया है सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न है 64 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है बताना है, तो इसका सही आंसर सभी लोग करते जाएं। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, महादेव गोविंद रानाडे थियोसोफिकल सोसाइटी, ये बिल्कुल गलत लिखा हुआ है। इनका संबंध थियोसोफिकल सोसाइटी से नहीं था, किससे था? प्रार्थना समाज से था। तो ये भी ध्यान रखना है, महादेव गोविंद रानाडे का संबंध प्रार्थना समाज से था। राजा राम मोहन राय संबंधित हैं ब्रह्म समाज से, दयाराम सरस्वती हैं, दयानंद सरस्वती हैं आर्य समाज से, और स्वामी विवेकानंद जी हैं रामकृष्ण मिशन से, और महादेव रानाडे क्या हैं? तो प्रार्थना समाज से संबंधित हैं। नेक्स्ट है, वर्ष 1920 की खिलाफत कमेटी की सभा जिसने गांधी जी के असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया था, वह किस शहर में हुई थी? 65 का सही आंसर सभी लोग करें। इसका सही आंसर होगा इलाहाबाद। इलाहाबाद यानी कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। गांधी जी ने 1920 में खिलाफत कमेटी को अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ असहयोग आंदोलन छोड़ने की सलाह दी। जून 1920 में, कब? जून 1920 में खिलाफत कमेटी के कमेटी ने इलाहाबाद के प्रयागराज में इस सलाह को स्वीकार किया और गांधी जी को आंदोलन की अगुवाई करने का अधिकार सौंपा। तो ये इलाहाबाद इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान उत्तरी पश्चिमी सीमा प्रांत के मुसलमानों ने खान अब्दुल गफ्फार खां के नेतृत्व में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। खान अब्दुल गफ्फार खां द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलन का क्या नाम था? तो छाछठ नंबर का सही आंसर सभी लोग करें। सिंपल सा क्वेश्चन है, लाल कुर्ती इसका सही आंसर है, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही नहीं है? तो ये कई बार एग्जाम में आज डायरेक्टली पूछा जाता है कि संथाल विद्रोह किस वर्ष हुआ, कोल विद्रोह किस वर्ष हुआ, खांसी विद्रोह किस वर्ष हुआ, अहोम विद्रोह कब हुआ। तो ये आप यहाँ से बता सकते हैं मैच करके।
यहाँ पे कौन सा सुमिलित नहीं है? तो option number D Ahom, Ahom 1815 बिल्कुल गलत लिखा हुआ है, जो इसका सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा 1828। कब होगा? 1828 इसका सही आंसर होगा। और नेक्स्ट जो लिखे हुए हैं ये सही लिखे हुए हैं, संथाल विद्रोह 1855, कोल विद्रोह 1831, खांसी विद्रोह 1829 बिल्कुल सही लिखे हैं। और अहोम अब जो है 1828 लर्न रखना है इसको। नेक्स्ट प्रश्न है, 19 अगस्त 2019 को कृषि सहकारिता तथा किसान कल्याण विभाग द्वारा वर्ष 2018-19 के लिए चौथे जारी चौथे अग्रिम अनुमानों के अनुसार देश के में कुल खाद्यान्न उत्पाद में कितने, कितना होने का अनुमान बताया गया है? तो ऐसे प्रश्न यूपी ट्रिपल सी में लगातार पूछे जा रहे हैं। तो 68 का सही आंसर सभी लोग करें। सही आंसर होगा ऑप्शन सी दो सौ चौरासी पॉइंट नौ पाँच मिलियन टन जो है कुल खाद्यान्न उत्पादन का अनुमान रखा गया है। तो प्रश्न को आप दोबारा पढ़िए, तिबारा पढ़िए, लेकिन ये लर्न कर लीजिए, रट लीजिए। हार्ड प्रतियां इससे प्राप्त की जाती हैं, इसको हम क्या कहते हैं? तो 69 का सही आंसर क्या होगा सभी लोग बताएं। 69 का सही आंसर बताएं। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन प्रिंटर, प्रिंटर सही ऑप्शन है इसका। हार्ड प्रतियां प्रिंटर से प्राप्त की जाती हैं। प्रिंटर क्या है? एक आउटपुट डिवाइस है। स्कैनर क्या है? स्कैनर और रिकॉर्डर इनपुट डिवाइस हैं। और स्पीकर लिखा हुआ है, ये आउटपुट डिवाइस है, इसकी सहायता से आवाज़ सुना जाता है, सभी को पता है। नेक्स्ट प्रश्न है 70 नंबर, विश्व बैंक का मुख्यालय कई बार बताया जा चुका है, तो सभी लोग सही आंसर करेंगे। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है? तो वाशिंगटन डीसी बिल्कुल सही आंसर है, वाशिंगटन डीसी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद निर्वाचन आयोग से संबंधित है? और साथ ही साथ इस प्रश्न के साथ आप लोग कमेंट करके बताएं कि विश्व बैंक का जो अध्यक्ष है अभी किसको बनाया गया है, ये हम पहले practice set में करवा चुके हैं। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद निर्वाचन आयोग से संबंधित है? 71 का सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, अनुच्छेद 324 का संबंध अनु निर्वाचन आयोग से संबंधित है, तो इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, लिखे हुए ये इनको मैच करना है। नगर हैं और हवाई अड्डे हैं, यूपी से रिलेटेड हैं, तो सभी का आंसर सही होना चाहिए और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है ये, तो सबको पता होगा। लखनऊ अमौसी में है, वाराणसी में है, बाबतपुर, कौन सा? बाबतपुर कानपुर में है, कानपुर में चकेरी है और आगरा में बचा हुआ खेरिया, आगरा में खेरिया हवाई अड्डा है। तो इस प्रकार आपके चार हवाई अड्डे तैयार हुए। तो ऑप्शन आप यहाँ से देख सकते हैं, डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, तीन एक चार दो, तीन एक चार दो सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तिहत्तर का सही आंसर सभी लोग करें। तो इसका सही answer option C Pratapgarh, Pratapgarh बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न है, रेणुका जी बहुउद्देशीय बांध परियोजना के क्रियान्वयन हेतु कितने राज्यों ने एमओयू पर साइन किया है? सभी लोग सही आंसर करें 74 का। तो इस प्रश्न का सही आंसर होगा छः, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। बी जिन्होंने किया है बिल्कुल सही किया है। इनमें जो है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उत्तराखंड के त्रिवेंद्र सिंह रावत, हरियाणा के मनोहर लाल खट्टर, राजस्थान के अशोक गहलोत और हिमाचल प्रदेश के जयराम ठाकुर तथा दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद अरविंद केजरीवाल शामिल हैं। तो इस प्रकार छः लोगों ने एमओयू पर साइन किया है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, सात फरवरी 2019 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा 2019-20 का बजट पेश किया गया, कुल राशि बताना है। इंपॉर्टेंट होगा ये प्रश्न आपके लोअर पीसीएस एग्जामिनेशन के लिए। इसके साथ आपके पूरे हो जाएंगे पूरे 50 प्रश्न। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसको लाइक शेयर जरूर कर दिया करिए। ऑप्शन डी बिल्कुल सही होगा, चार लाख उन्यासी हज़ार सात सौ एक करोड़ रुपए जो है इस बार रही। यह अगर हम कंपेयर करें 2018 के बजट से तो बारह परसेंट, बारह परसेंट अधिक रही है। तो ये भी पूछा जा सकता है आपके एग्जामिनेशन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।